हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment में। Trident Ltd के शेयर ने पिछले 10 दिनों में 90% से ज़्यादा का रिटर्न इन्वेस्टर को दिया है। फ्रेंड्स, ये स्टॉक हमने अपने चैनल पे काफ़ी बार आपको रिकमेंड किया है। सितंबर के आसपास भी जब ये स्टॉक साढ़े सात आठ रुपए के आसपास चलता तब हमने आपको बताया था कि इसको खरीदिए और आने वाले टाइम में ये स्टॉक ज़बरदस्त रिटर्न आपको जनरेट करके दे सकता है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इतनी तेज़ी के बाद क्या इस स्टॉक में पिक्चर अभी बाकी है, इसका आने वाले फ्यूचर में क्या टारगेट बन सकता है। इस स्टॉक ने आठ रुपये छियासठ पैसे के आसपास जो है दिसंबर 21 का इसका प्राइस था और आज लगभग सोलह रुपये के आसपास इसकी क्लोजिंग आई है। मोटा मोटा मान के चलिए 10 ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक डबल हो चुका है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आगे आपको बताएंगे कि क्या अभी भी कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी इस स्टॉक में बची है और जो इन्वेस्टर्स स्टॉक में इन्वेस्टेड हैं, लोअर लेवल से इन्वेस्ट करके बैठे हैं, उनकी अब क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्या प्रॉफिट बुक कर लें या नए हाइज आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगे। ट्राइडेंट ग्रुप की अगर बात करें तो एक बिलियन यूएस डॉलर से बड़ा ये ग्रुप है, जहां पर ये ग्लोबल प्लेयर है और जो है 75 से ज़्यादा कंट्रीज़ में इनका बिजनेस फैला हुआ है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये जो कंपनी है ये बेसिकली जो है 5 मेजर बिजनेस सेगमेंट में डील करती है, जिसमें yarn, home textile, paper, chemical और कैप्टिव पावर प्लांट है। इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं वो पंजाब और मध्य प्रदेश में है। अब आप फ्रेंड्स एक बात समझिए, इस स्टॉक में हमने पहले भी अपनी पिछली वीडियोस में आपको बताया था कि इस स्टॉक को जो रिच वैल्यूएशंस नहीं मिलते उसका रीज़न है कंपनी की बैलेंस शीट पे हाई डेट का होना। पर यहाँ पर आप देखेंगे तो 2019 में 2500 करोड़ डेट थी जो सितंबर में घट के 900 करोड़ के आसपास रह गई है। ड्रास्टिकली इस कंपनी ने अपने डेट को रिड्यूस किया है। इस स्टॉक की परफॉर्मेंस जो है इस वजह से जो है मार्केट इसको रिच वैल्यूएशन नहीं दे रहा था, क्योंकि एक बड़ी डेट जो है एक काफ़ी बड़ा कंसर्न था। अदरवाइज फंडामेंटली देखें तो स्टॉक 5% के आसपास का डिविडेंड यील्ड दे रहा था। डिविडेंड यील्ड इनका बहुत बढ़िया है। इसके अलावा जो है जब आठ रुपये से लेके छः रुपये के रेंज में काफ़ी टाइम इसने कंसोलिडेट किया है, वहाँ पर वैल्यूएशंस बहुत सस्ते थे। अगर हम अभी भी बात करें तो सोलह रुपये बीस पैसे इसका प्राइस है और अगर हम एफ वाई ट्वेंटी टू की एक्सपेक्टेड अर्निंग्स की बात करें तो स्टॉक सत्रह अट्ठारह के पीई पे हार्डली ट्रेड कर रहा है, तो अभी भी वैल्यूएशंस रीजनेबली प्राइस्ड हैं। हाउएवर इसको जो इसमें जो एक बड़ा रन देखने को मिला है उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि कहीं ना कहीं ग्रुप एक्सपेंशंस की बातें चल रही है और डेट को इन्होंने ड्रास्टिकली रिड्यूस किया है। सोलह रुपये के सीएमपी पे भी 2 से 3% का डिविडेंड यील्ड इसका अभी भी बैठता है अगर किसी के पास ये स्टॉक है। टेक्निकल फ्रंट पे स्टॉक जो है 50, 100 और 200 तीनों जो है सिंपल मूविंग एवरेजेस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। स्टॉक जो है अनचार्टेड टेरिटरी में है और मल्टीपल ईयर का ब्रेकआउट स्टॉक ने दिया है। काफी सालों से एक रेंज में फंसा हुआ था, वहां से ये स्टॉक बाहर निकला है। कभी सत्तर अस्सी रुपए चला करता था, वहां से स्प्लिट हुआ, सात आठ रुपए प्राइस हुआ, उसके बाद एक रेंज में काफी साल से ट्रेड कर रहा था, उस रेंज को तोड़ा है और अनचार्टेड टेरिटरी में ये स्टॉक अभी चल रहा है। फ्रेंड्स, इस स्टॉक में अनडाउटेडली जो है टेक्निकली पैटर्न बहुत मजबूत है और ये 18 से 20 रुपए आराम से यहाँ से जा सकता है जिस तरह का पैटर्न इसमें बना हुआ है। फंडामेंटली भी स्टॉक जिस तरह से कंपनी ने डेट को रिड्यूस किया है वो स्टॉक के लिए लॉन्ग टर्म में काफ़ी पॉजिटिव है। हाउएवर इतना ज़्यादा बढ़ने के बाद जो है स्टॉक में जो अब अपसाइड है वो लिमिटेड रह गई है। जिन्होंने ये स्टॉक एग्जिस्टिंग लिया हुआ है, लोअर लेवल से होल्ड कर रहे हैं, हमारी राय पे जिन्होंने नीचे के लेवल से खरीदा है वो एक बार को होल्ड कर सकते हैं और 18 से 20 रुपए की रेंज ये स्टॉक दिखाए तो वहां पर जो है प्रॉफिट बुक करिए। चौदह साढ़े चौदह रुपए के आसपास एक स्टॉप लॉस जो है रखिए इस स्टॉक में और अभी भी थोड़ी तेजी इस स्टॉक में देखने को मिल सकती है। जिनको मिस्ड आउट फीलिंग है और लग रहा है कि क्या कोई फ्रेश एंट्री कर सकते हैं, तो इन लेवल्स पे आप फ्रेश एंट्री मत करिए, क्योंकि टेक्सटाइल और पेपर का जो बिजनेस है आप देख सकते हैं कि किसी भी कंपनी को बहुत रिच वैल्यूएशंस नहीं मिल रहे हैं। तो 18-19 का पी भी रीजनेबली प्राइस्ड है और यहाँ से जो अपसाइड है वो लिमिटेड है। इवन अगर मार्केट थोड़ा करेक्ट होती है तो एक अच्छी खासी करेक्शन भी स्टॉक में देखने को मिल सकती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप फ्रेश एंट्री करते हैं सोलह रुपये के आसपास, पंद्रह रुपये के आसपास, तो किसी भी तरह से रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में नहीं है। स्टॉक जो है टेक्निकली पैटर्न स्ट्रांग बन रहा है तो इस वजह से शॉर्ट टर्म में थोड़ी तेजी दिखा सकता है, पर अगर आप फंस गए यहाँ पर लेकर और स्टॉक में करेक्शन आ गई तो आप निकल नहीं पाएंगे। तो रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में नहीं है, एग्जिस्टिंग पोजीशन नीचे से है तो एक बार को आप होल्ड कर सकते हैं। हाउएवर लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी काफ़ी अच्छी लगती है, तो लॉन्ग टर्म के लिए भी जो सोच रहे हैं वो भी इन लेवल पे ना खरीदें। स्टॉक नीचे आए तो ही खरीदने की सोचे, अदरवाइज इसको छोड़ दे। अपने चैनल पे हमेशा हम आपको एक बात कहते हैं कि भागते हुए स्टॉक में फ्रेश एंट्री मत करिए, क्योंकि काफ़ी बार हमने देखा है दो तीन बार लगातार सर्किट लगता है, सर्किट खुलता है तो तुरंत लोग उसको भागते भागते हैं पकड़ने के लिए कि अब इस लेवल पे खरीद लो फिर से सर्किट लगेगा। ऐसा कुछ भी नहीं होता है, वहाँ ट्रैप होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आलोक इंडस्ट्रीज, रुचि सोया क्लासिक एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं, तो वो गलती मत कीजिए। अब यहाँ पर जो वैल्यूएशंस हैं वो कहीं ना कहीं अगर थोड़ा और बढ़ता है तो महंगे हो जाएंगे। सेल्स टू मार्केट कैपिटल भी दो के आसपास हो चुकी है। टीटीएम बेसिस पे अगर ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स पे हम ईपीएस पी की बात करें तो उन्नीस बीस के आसपास शेयर आ चुका है। इस तरह के बिजनेस मॉडल के लिए ये वैल्यूएशंस काफ़ी रिच हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है टेक्निकली पैटर्न स्ट्रांग है, पर फंडामेंटली स्टॉक थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो चुका है।
फ्रेश एंट्री से बचें, एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो 18 से 20 रुपए के लिए होल्ड करें और स्टॉप लॉस जरूर रखें ताकि अगर स्टॉक नीचे आए तो आपका जो प्रॉफिट है वो प्रोटेक्टेड रहे। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी ट्राइडेंट के शेयर को लेकर हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ये वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, easemyinvestment को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.